Akashvani दिल्ली प्रस्तुत करता है विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
बदलते हुए मौसम ने छोटी छोटी बीमारियों का होना आम हो जाता है, क्योंकि मौसम के साथ साथ आपका एनवायरनमेंट और टेम्परेचर में भी काफ़ी चेंजेस होते हैं और जिसके कारण फ्लू, कोल्ड, कफ और ऐसी ही कुछ एक और परेशानियां आपको घेर लेती हैं, जिसमें कुछ तो खुद ही अपने आप ठीक हो जाती हैं तीन चार दिन के बाद, लेकिन कुछ बीमारियां ऐसी भी हो जाती हैं जो टाइम लेती हैं। तो आज Radio Doctor में हम जानेंगे ऐसी ही Seasonal ailments के बारे में, उनके टाइप्स के बारे में और उनके समाधान और उनसे सावधानियों के बारे में। आपके साथ हूं मैं आपकी अपनी रॉकिंग रश्मि और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अजय कुमार गुप्ता, जो डायरेक्टर और हेड हैं डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनल मेडिसिन से। तो डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है Radio Doctor में।
नमस्कार रश्मि जी और मेरे सभी श्रोताओं को और रेडियो एफएम के सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार।
तो डॉक्टर साहब, क्योंकि नमस्कार हो गया है और हमने हमारे लिसनर्स को ये भी बता दिया है कि आज का हमारा विषय है Seasonal ailments types और precautions. तो सबसे पहले सर मैं आपसे यही पूछना चाहूंगी कि जो Seasonal ailments होती हैं, बीमारियां होती हैं मौसमी, उनके अंतर्गत कौन-कौन सी बेसिकली बीमारियां आती हैं और कौन से सीजन्स में ये प्रॉब्लम ज्यादा होती है?
जैसे कि आपने नाम बताया सीजनल एलमेंट, तो Seasonal ailment usually season change में होते हैं।
जी।
जैसे सर्दियों में अगर अपन बात करें, जैसे अभी आजकल का मौसम चल रहा है, तो जैसे जैसे सर्दियां शुरू होती हैं तो cough, cold, flu, viral conjunctivitis, ये सब बहुत कॉमन है।
हम्म, हम्म।
इवन किसी किसी को ये कफ बढ़ के अस्थमा भी हो जाता है, ब्रोंकाइटिस जिसको हम बोलते हैं, ये सब चीज़ें काफ़ी कॉमन है Seasonal ailments में इस मौसम में।
जी।
और बाकी सीजन्स में अगर हम देखें तो जैसे गर्मियों में है तो डायरिया की चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
और अगर हम रेनी सीज़न की बात करें तो रेनी सीज़न में मलेरिया, टाइफाइड, डेंगू, ये सब भी आजकल सीजनल वेरिएशंस की वजह से होते हैं।
जी, और इस वक्त क्योंकि सर्दियां शुरू हो रही हैं, मौसम एक बार फिर से बदल गया है और ख़ास तौर पे सुबह और रात के वक्त काफ़ी ठंडक रहती है कि लेकिन दिन का मौसम थोड़ा गर्म रहता है, तो इस वक्त भी क्या ये सीजनल बीमारियां बहुत ज़्यादा अटैक डालती हैं?
जी बिल्कुल, जैसे जैसे मौसम में ठंडक आएगी तो जो वायरसेस होते हैं, जैसे इन्फ्लुएंजा वायरस है, इसके अटैक थोड़े से ज़्यादा होते हैं।
हम्म, हम्म।
तो इसलिए अगर आप देखें आजकल सभी लोग खांसते हुए या छींकते हुए मिल जाएंगे, तो उसका रीज़न यही होता है।
जी। बिल्कुल।
ऐसे मौसम मौसम चेंज में थोड़ा सा कफ कोल्ड की प्रोपेंसिटी बढ़ जाती है।
जी, तो आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अजय कुमार गुप्ता, Department of internal medicine से हैं और मैक्स हॉस्पिटल में बैठते हैं। और यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी सीजनल एलिमेंट से रिलेटेड आप कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर है zero double one two three four two one zero eight zero और two three four two one zero eight four. और साथ ही यदि आप हमें व्हाट्सएप करना चाहते हैं, मैसेज करना चाहते हैं तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं nine eight six eight one zero seven zero seven zero पर।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
जी हाँ, बिल्कुल, मौसम नींदें चुरा लेता है जब मौसम बदलता है, क्योंकि अपने साथ में लेकर आता है बहुत सारी छोटी मोटी बीमारियां जो आपका नींद, आपका चैन और आपका सुकून चुरा लेती हैं। तो यदि आपको भी किसी तरह की परेशानी है, कोल्ड, कफ, फ्लू या फिर किसी और तरह की सीजनल एलिमेंट से आप परेशान हैं तो आप स्टूडियो में कॉल कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है zero double one two three four two one zero eight zero और two three four two one zero eight four. और साथ ही यदि आप हमें व्हाट्सएप पर अपना मैसेज भेजना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine eight six eight one zero seven zero. Sir, जैसे कि अभी हमने बात की कि मौसम बदल रहा है, सर्दियों का मौसम आ गया है, तो इस वक्त कोल्ड कफ के अलावा क्या और भी कोई ऐसी परेशानियां ज़्यादा रहती हैं कि लोग उससे परेशान हो जाते हैं? किस तरह के वायरल इन्फेक्शन बेसिकली इन दौरान इस दौरान देखने को मिलते हैं?
देखिए, कोल्ड कफ तो सबसे कॉमन ही है, इसको हम लोग सिंपल कोल्ड कफ भी बोल सकते हैं, नहीं तो फ्लू लाइक सिंड्रोम्स बोलते हैं।
ओके।
इसमें कोल्ड कफ के अलावा अगर ये थोड़ा सा और एक्सटेंड करता है तो किसी किसी को सर में दर्द, शरीर में दर्द, जोड़ों में दर्द और हल्का सा डिप्रेशन सा लगना, हाथ पैरों में दर्द रहना, इच्छा नहीं करनी, लिथार्जी होना, ये सब क्वाइट कॉमन होता है।
जी जी। ओके। जी।
फिर कोल्ड कफ बढ़ के अस्थमा में भी कन्वर्ट हो जाता है, जिसको हम ब्रोंकाइटिस बोलते हैं, तो ये भी सीजनल वेरिएशन के दौरान होता है।
हम्म हम्म।
किसी किसी को वायरल कंजक्टिवाइटिस भी हो सकती है और कभी कभार वायरल डायरियाज भी इस मौसम में किसी किसी को हो सकते हैं। तो ये सब वायरल इन्फेक्शंस हैं जो सीजनल एलिमेंट्स के अंतर्गत आते हैं और ये सीजन चेंज होने के साथ साथ किसी न किसी को किसी न किसी मापदंड के अनुसार किसी को सिवियरिटी कम होती है, किसी को ज़्यादा होती है, लेकिन यूजुअली 90% लोगों को सीजनल वेरिएशन में कुछ ना कुछ हो ही जाता है।
सर, एक मैसेज हम तक पहुंचा है, लिखने वाले हैं सरिता विहार से अनमोल गुप्ता, कह रहे हैं एक महीने से बुखार है, दवाई खाता हूं तो ठीक रहता है लेकिन फिर आ जाता है, तो ये क्या हो सकता है? बुखार 102 रहता है इन्हें।
देखिए, जो इन्होंने बताया कि अगर हाई ग्रेड फीवर है और पिछले एक महीने से है तो एक महीने का फीवर यूजुअली इवेल्युएशन की हकदार है। इसमें हमें इवेलुएट करके देखना पड़ेगा। खाली वायरल होना, वायरल होने के चांसेस बहुत कम है। अगर एक महीने से लगातार आपको फीवर है तो आपको अपने डॉक्टर से तुरंत मिलना चाहिए और खासकर जब इतना हाई ग्रेड एक महीने से चल रहा है तो आपको अपने सारे टेस्ट करा के देखने चाहिए कि फीवर का कारण क्या है, क्योंकि फीवर इटसेल्फ कोई बीमारी नहीं होती, वो किसी न किसी बीमारी की वजह से है।
जी।
तो बीमारी की वजह क्या है, क्योंकि एक महीने से बुखार है तो आ, मैं ये नहीं कहूँगा कि खाली वायरल फीवर होगा।
ओके, एक और मैसेज आया है, लिखने वाले हैं सागर, ये कह रहे हैं कि what precautions हमें लेनी चाहिए वायरल सीजनल इन्फ्लुएंजा के टाइम पर, और क्या ये जो सीजनल फ्लू है वो डेडली डिसीज हो सकता है?
जी, यूजुअली हम लोग, जैसे अभी मैंने बताया कि ये किसी को भी हो सकता है। पहला, यूजुअली जिनकी इम्यूनिटी कम होती है उनकी उन केसेस में सीवियरिटी ज़्यादा होती है। तो अगर आपका कोई भी कफ, कोल्ड, फ्लू अगर आपको तीन से पाँच दिन से ज़्यादा है तो आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए, क्योंकि अगर ये निमोनिया में तब्दील हो जाता है तो वो ज़्यादा दिक्कत की बात है। तो ये फ्लू किसी को भी निमोनिया में तब्दील हो सकता है, खासकर उन लोगों को जिनकी इम्यूनिटी कम है, जैसे जिनको किडनी की कोई बीमारी है या शुगर है या जिनको पहले से कोई कैंसर का ट्रीटमेंट चल रहा है या वो ऑलरेडी स्टेरॉइड्स पे हैं, तो इन इस तरह के पेशेंट्स को निमोनिया का खतरा ज़्यादा होता है।
हम्म हम्म।
तो इस तरह के पेशेंट्स को खास सावधानियां बरतनी चाहिए।
जी जी।
फिर प्रिकॉशंस की अगर बात करें तो अगर किसी को कफ, कोल्ड, फ्लू है तो आइडियली उसको अपने घर में ही रहना चाहिए, मास्क पहन के रहना चाहिए, वो बाहर ना निकलें, ज़्यादा लोगों से ना मिलें, क्योंकि जितने लोगों से वो मिलेंगे उतने लोगों को वो फैलाएंगे। और अगर आप भी अपनी कम्युनिटी में निकल रहे हैं इस मौसम के दौरान तो बेटर है कि जब भी कभी किसी भीड़ वाली जगह जाएं तो आप मास्क ज़रूर पहनें। और जैसा कि मैंने एक शो में पहले ही बताया था, कोविड ने हमें बहुत कुछ सिखाया है, तो हमें है ना कोविड से सीख लेनी चाहिए कि मास्क पहने, बार बार हाथ धोएं, ज़्यादा भीड़ में ना जाएं।
बहुत कुछ सिखाया है जी। हम्म।
अगर किसी को कफ कोल्ड है तो उससे थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करें, और अगर आपको खुद को बीमारी है तो बेटर है कि आप दो से तीन दिन का रेस्ट लें, घर में रहें, ताकि आप किसी और को ना फैलाएं और अपना इलाज ज़रूर करवाएं।
जी। जी बिल्कुल। बिल्कुल, और शायद यही वजह है आजकल स्कूल्स में और ऑफिसेज में भी यही रेकमेंड किया जाता है कि यदि आपको थोड़ा भी फ्लू है तो आप बच्चे को घर में रखें, चाहे एग्ज़ाम भी क्यों ना हो। और ये केवल उनकी सेफ्टी के लिए नहीं बजाय बाकी जो सारे उनके साथ में जो पीयर ग्रुप हैं उनकी सेफ्टी के लिए भी ज़रूरी है, और साथ साथ जो ऑफिशियल्स हैं उनके लिए भी, उनके ऑफिस में उनके दोस्तों के लिए भी उतना ही ज़रूरी है। सर, जैसे कि आमतौर पर सीज़न के आई साथ जो प्रॉब्लम्स आती हैं, हम कहते हैं, आपने भी अभी बताया कि तीन चार दिन में नॉर्मली ठीक हो जाती हैं, लेकिन इस बार जो खांसी हो रही है वो देखने में आ रहा है कि वो कई हफ्तों तक रहती है, तो ये खांसी सीजनल ही है या इसके पीछे पॉल्यूशन भी एक वजह हो सकती है?
जी बिल्कुल, दिल्ली का गिफ्ट है पोल्यूशन तो हमारे लिए।
जी।
जी, तो जैसे पोल्यूशन की वजह से ये चीज़ें थोड़ी सी बढ़ गई हैं, और जैसे कफ कोल्ड अगर है तो पोल्यूशन और जो हम लोग रोज़ ए क्यू आई देखते हैं, एयर क्वालिटी इंडेक्स, उसमें बढ़ोतरी की वजह से ये जो इरिटेशन वाला जो कफ है ये थोड़ा सा लंबा चल रहा है।
हम्म हम्म। जी। ओके।
लेकिन अगर फिर भी आपको सात से आठ दिन से ज़्यादा खांसी है तो आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए कि ये नॉर्मल खांसी है या कुछ और तो नहीं है।
हम्म हम्म।
ये देखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप एक परामर्श ज़रूर करें अपने डॉक्टर से।
जी, तो बात यही है कि यदि आपकी खांसी या कोल्ड या कोई भी इन्फेक्शन सात आठ दिन से ज़्यादा रहता है तो आपको अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए, राइट?
अमूमन हम लोग ये बोलते हैं कि अगर आपको सर्दी खांसी है और फीवर दो से तीन दिन ही रहा है तो कुछ नहीं करना।
हम्म हम्म जी।
ये सेल्फ लिमिटिंग होता है फ्लू, ये यूजुअली सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट यानी कि सिंपल पैरासीटामोल की गोली और एक एंटी एलर्जिक और कफ के लिए जो कफ सप्रेसेंट्स होते हैं वो आप ले सकते हैं।
हम्म। जी।
लेकिन अगर आपका फीवर तीन चार दिन से ज़्यादा का है, खांसी चार पाँच दिन से ज़्यादा की है, तो बेटर है कि आप एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें।
हम्म हम्म। जी। सर, एक मैसेज आया है, लिखने वाले हैं यशपाल द्वारका से। वो कह रहे हैं कुछ डॉक्टर्स एंटीबायोटिक्स प्रेफर कर देते हैं सीजनल वायरल डिसीज में और विदाउट ब्लड कल्चर, तो क्या ये सही है?
देखिए, जैसे मैंने अभी आपको बताया, तीन से पाँच दिन का अगर फीवर है तो यूजुअली उसमें एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत नहीं होती है।
हम्म
तो अगर ये वायरल ही है या सीजनल एलिमेंट है तो यूजुअली एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें सिर्फ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट से ही काफ़ी कुछ लोग ठीक हो जाते हैं।
ठीक हो जाते हैं। इस मौसम में गले में खराश रहती है, कैसे इसका रख रखाव रखना चाहिए और ये सीज़न में कैसे खान पान होना चाहिए? लिखने वाले हैं भीमनगर तालुका चिमूर डिस्ट्रिक्ट से कुमार गौरव।
देखिए, एक तो अगर आपको सीजनल एलिमेंट से बचना है तो आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होनी चाहिए।
जी।
आपका खान पान जो है वो ऐसा नहीं कि मौसम के दौरान या बीमारी के दौरान ही, लेकिन यूजुअली भी ठीक होना चाहिए।
हम्म हम्म।
आपकी डाइट में स्पाइसी फूड या बाहर का खाना या बहुत ज़्यादा तेल मिर्च मसाले का खाना, ये सब कम होना चाहिए, जिसको हम लोग जंक फूड बोलते हैं, वो कम होना चाहिए। आप हेल्दी फूड खाइए जिसमें कि विटामिन्स हो, मिनरल्स हो, आपके डाइट में नट्स होने चाहिए, फ्रूट्स होने चाहिए, वेजी वेजिटेबल्स होने चाहिए। उससे आपकी बॉडी को रोग से लड़ने की क्षमता मिलती है। तो यूजुअली अगर अगर आपको कोल्ड कफ होगा भी तो उसकी उसकी जो इंटेंसिटी होगी वो बहुत कम होगी। लेकिन सपोज आपको हो ही जाए तो फिर आपको ऐसा खाना खाना चाहिए जो आपके गले में इरिटेट ना करे। जैसे कि आप हल्का फुल्का खाना खाएं, मिर्च मसाला और ये जो खटाई वाला या जो भी कोई इरिटेट इरिटेशन करता है, इमली है, अमचूर है, इस तरह के मसाले वाला खाना आप कम से कम खाएं।
बिल्कुल।
तो आपका जो जैसे गले में इन्फेक्शन का इन्होंने पूछा तो वो उसकी जो ठीक होने की जो टाइम है वो कम हो जाएगा, आप जल्दी ठीक हो जाएंगे उससे।
हम्म हम्म। जी, तो ऐसे ही हमारे हमारे साथ जुड़े हुए हैं आज डॉक्टर अजय कुमार गुप्ता, जो डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनल मेडिसिन से हैं। यदि आपकी भी कोई क्वेरी है सीजनल एलिमेंट से रिलेटेड तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं nine eight six eight one zero seven zero seven zero पर।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
और एक बार फिर से Radio Doctor में आप सभी का स्वागत। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं doctor Ajay Kumar Gupta, department of internal medicine, और आज का हमारा विषय है Seasonal ailments types और precautions. तो डॉक्टर साहब हमारे साथ हमारे कॉलर जुड़ चुके हैं, जानते हैं इनका क्या सवाल है। हेलो, नमस्कार जी, आपका सवाल पूछिए।
हेलो, मैं रघुविंदर सिंह बोल रहा हूँ, सुभाष नगर नई दिल्ली सत्ताईस से।
जी।
डॉक्टर साहब को सादर प्रणाम। डॉक्टर साहब, जब ये मौसम, हाँ, जब मौसम चेंज होता है ना, तो जो भी प्रॉब्लम होती है उसके लिए हमें डॉक्टर जो है वो एंटीबायोटिक देते हैं, मेडिसिन।
नमस्कार जी।
तो ये एंटीबायोटिक मेडिसिन ज़्यादा क्वांटिटी में लेना नुकसानदायक नहीं होता क्या? कृपया बताने का कष्ट करें।
हाँ, ये थोड़ी देर पहले ही अभी हमने अपने शो पे डिस्कस किया था कि हर आ, हर कफ कोल्ड के लिए शुरुआत में एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत नहीं होती। शुरू में तीन से पाँच दिन तो किसी एंटीबायोटिक की ज़रूरत होती नहीं है, और फिर बाद में आ, आपकी जो बीमारी अगर एक्सटेंड होती है और अगर आपकी रिपोर्ट्स में कुछ ऐसा आता है कि जिसमें हमें एंटीबायोटिक की ज़रूरत होती है तो हम एंटीबायोटिक्स रिकमेंड करते हैं, नहीं तो नहीं।
जी, एक और कॉलर है लाइन पर, जानते हैं ये क्या पूछना चाहते हैं। हेलो जी, कौन बोल रहे हैं?
हेलो, नमस्कार जी, मैं धरामीर गांधीनगर दिल्ली से बात कर रहा हूँ।
नमस्कार जी। जी बताइए, आपका सवाल पूछिए।
डॉक्टर साहब नमस्कार। डॉक्टर साहब, जैसे अब रात के समय सोते हैं तो रात के समय अगर रात को हम उठना पड़ता है तीन चार पाँच बजे, तो क्या होता है, गला बिल्कुल ड्राई हो जाता है, गले में कुछ ऐसा लगता है कि जैसे चिपचिपापन है। तो वैसे हम अपने को साफ सुथरा करके जैसे रात को मंजन करके रहते हैं, तो उसके बावजूद भी ऐसा क्यों होता है? क्योंकि रात के समय तो हम घर के अंदर है, प्रदूषण का तो कोई मतलब नहीं होता, ऐसा किस कारण से होता है? और दूसरा ये ये भी बताइए कि हमें प्रदूषण से बचने के लिए तो हमें कई उपाय करते हैं, फिर भी हमें खान पान में भी कुछ ध्यान देना पड़ेगा कि अगर खान पान हम अच्छा रखें तो उससे भी हम उससे बचेंगे।
पहला तो पहले सवाल का जवाब जो आपने कहा कि गले में ड्राइनेस क्यों होती है, उसके बहुत सारे कारण हैं। अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है, मतलब डायबिटीज़ है तो तो एक कारण डायबिटीज़ भी हो सकता है इसका। अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है और अगर आप मुंह खोल के सोते हैं तो माउथ ब्रीदर्स को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है गले में ड्राइनेस की रात में, जिससे कि आप जिसे बता रहे हैं कि तीन चार बजे नींद खुलती है, तो एक ये बहुत बड़ा कारण होता है जो हमारे कई पेशेंट्स भी हमसे डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन बेस्ट तरीका इसके लिए यही है कि आप रात को अगर पॉसिबल हो तो गला और गला साफ करके सोएं और मंजन ज़रूर करके सोएं। अगर ये सब आप करते हैं तो आपके जो ड्राइनेस वाली जो एपिसोड्स हैं ये काफ़ी कम हो जाएंगे। फिर आपने जो दूसरा सवाल जो पूछा था वो खान पान से रिलेटेड।
खान पान से रिलेटेड। जी
तो जैसे देखिए, खान पान में जो अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने बताया था, इम्यूनिटी का बहुत बड़ा रोल है।
जी
अब अपन पॉल्यूशन की बात करें तो पॉल्यूशन का रोकथाम एक दिन में तो होगा नहीं, उसके लिए तो आपको, हमको और सबको सतर्क प्रयास करने पड़ेंगे, तब जाके पॉल्यूशन रुकेगा।
बिल्कुल।
इसमें सभी का सपोर्ट चाहिएगा, लेकिन तब तक हम अपने खान पान में, जैसे मैंने बताया था कि आप जंक फूड का अवॉइड कर सकते हैं, ओपन जो स्ट्रीट फूड्स हैं वो ऐसी जगह पे खाएं जहाँ की साफ़ सुथरा हो, उसमें धूल मिट्टी की मात्रा ना हो, या ओपन उसमें ना हो, या या रीकुक्ड ना हो, या बहुत पुराना खाना बना हुआ ना हो।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। एरिया में ना हो। जी। जी।
तो ये सब आप रख के भी अपना जो सीजनल एलिमेंट्स हैं उसको ठीक रख सकते हैं।
सर एक सवाल आया है, लिखने वाले हैं राजकुमार, बत्तीस साल के हैं, कराला विलेज नई दिल्ली से लिख रहे हैं। मुझे कफ की काफ़ी शिकायत रहती है, चेकअप भी कराया लेकिन सब नॉर्मल है, मुझे क्या करना चाहिए?
देखिए, अगर इस तरह की दिक्कत है तो आप सबसे पहले तो अगर आपने किसी डॉक्टर से मिले हैं तो अपना एलर्जी टेस्ट ज़रूर कराएं। इस तरह के कफ ज़्यादातर एलर्जिक कफ्स हो सकते हैं।
ओके। मिलिंद नायक लिख रहे हैं, पूछ रहे हैं ब्रेन स्ट्रोक पेशेंट्स को विंटर में क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
देखिए, अगर आपको ब्रेन स्ट्रोक हुआ है तो आपको कोई ना कोई प्राइमरी प्रॉब्लम ज़रूर होगी, जैसे कि ब्लड प्रेशर है या कोलेस्ट्रॉल की जांच अगर आपकी ख़राब है तो आपको उसकी दवाई तो प्रॉपर लेनी ही लेनी है। और फिर ऐसे पेशेंट्स को हम लोग वाइड टेम्परेचर डिफरेंस अवॉइड करने के लिए बोलते हैं, यानी कि एकदम से गर्मी से सर्दी में ना जाएं और सर्दी से एकदम से गर्मी में ना आएं।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो अगर आप अपने रूम में हैं तो बहुत ज़्यादा अंदर बाहर ना करें, खासकर मौसम चेंज के दौरान।
जी। तो आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अजय कुमार गुप्ता और हमारा आज का विषय है seasonal ailments types and precautions. यदि आपका भी कोई सवाल है तो आप डायरेक्ट स्टूडियो में फ़ोन कर सकते हैं zero double one two three four two one zero eight zero और हमारा दूसरा नंबर है two three four two one zero eight four. Doctor साहब, जैसे कि आपने बताया अभी कि जो एलिमेंट्स हैं उसमें हमें एलर्जी वगैरह से भी प्रॉब्लम होती है, एलर्जिक जो मिलते हैं उनसे हमें अवॉइड करना चाहिए, बाहर का खान पान हमें अवॉइड करना चाहिए। तो क्या कितने परसेंट गारंटी रहती है कि बाहर का ना खाने से <laughs> और मतलब चूँकि मौसम में पोल्यूशन भी है, सब तरफ है, लेकिन जैसे हम लोग ट्रैवलिंग करते हैं, हम लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट से आते हैं और ऑब्वियसली अब यह कोविड की बात भी आपने बोली कि कोविड के बाद काफ़ी लोगों ने अपना ध्यान रखना सीख लिया है, तो क्या इस दौरान जो आपने मास्क की बात बताई, कोई पर्टिकुलर मास्क लगाना चाहिए या कोई भी मास्क हम यूज़ करके अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं?
देखिए, यूजुअली जैसे मैंने आपको बताया खान पान के लिए, तो खान पान के लिए तो जो आप अगर किसी स्टैंडर्ड जगह से ले रहे हैं या उसमें जैसे मैंने बताया कि अमूमन अपन जैसे खुली जगह से अगर लेते हैं तो वहाँ पे धूल मिट्टी और जो स्मोक है वो डायरेक्ट कांटेक्ट में आता है फूड के, और उसी का अगर हम सेवन करेंगे तो वो कोई ना कोई इन्फेक्शन ज़रूर करेगा।
जी।
तो उस तरह से हम बचाव कर सकते हैं अपना। दूसरा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर जब हम बैठे तो हमारे यहाँ मास्क की क्वालिटीज़ होती हैं, तो जो बेस्ट क्वालिटी जो हम बोलते हैं जिसमें कि हम वायरस को भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं वो एन नाइन्टी फाइव मास्क होता है।
जी।
तो आइडियली तो अगर आपको फ्लू से या इवन कोविड से या किसी भी तरह के वायरल इलनेसेस से बचना है तो N ninety five mask ही रिकमेंडेड होता है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि पोल्यूशन है या डस्ट है, इसका निवारण हम सिंपल क्लॉथ मास्क या सर्जिकल मास्क से भी कर सकते हैं, क्योंकि एन नाइन्टी फाइव में कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती है।
हम्म। जी जी जी। सर एक सवाल आया है, हिमाचल प्रदेश से लिख रहे हैं मंथन, कह रहे हैं रोज़ खांसी चल जाती है और जैसे ही वो कुछ ठंडा पीते हैं उस वक्त खांसी ज़्यादा हो जाती है, तो उन्हें क्या करना चाहिए?
ये अभी क्वेश्चन थोड़ी देर पहले भी मैंने इसी तरह का बताया था।
जी।
इसमें देखिए, अगर आपको किसी पर्टिकुलर चीज़ से खांसी हो रही है तो वो चीज़ आप अवॉइड कीजिए।
हम्म हम्म।
जैसे हमारे कई पेशेंट हैं, वो कहते हैं साहब हम मट्ठा पीते हैं तो हो जाती है, नींबू पानी पीते हैं तो हो जाती है।
जी जी जी।
तो इनके केस में ये कह रहे हैं कि ठंडा खाने से या ठंडा पीने से हो जाती है। तो इसमें हम लोग कॉन्स्ट्रिक्शन वर्ड यूज़ करते हैं, यानी कि जैसे आप कुछ खाते पीते हैं तो एकदम से जो गले की नाड़ी है वो सिकुड़ जाती है और उसकी वजह से इरिटेशन होता है, तो ये एक पॉसिबिलिटी है। तो आपको इस चीज़ के लिए एक ईएनटी स्पेशलिस्ट और एक फिजिशियन से मिलना चाहिए।
ओके, तो ईएनटी स्पेशलिस्ट से मिलना चाहिए या फिर जल्दी से जाइए और किसी डॉक्टर को रिकमेंड करिए। बहुत सारे सवाल, बहुत सारे मैसेजेस, कॉल्स भी आ रही हैं हम तक, लेकिन इस वक्त ज़रूरत है एक छोटा सा ब्रेक लेने की।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
Radio Doctor में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। आज का हमारा विषय है seasonal ailments types and precautions और आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अजय कुमार गुप्ता, जो डायरेक्टर और हेड हैं डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनल मेडिसिन से। सर एक सवाल हम तक पहुंचा है, लिखने वाले हैं मनोहर लाल गांधी चाणक्य चौक से। कहते हैं शाम होते ही अत्यधिक पॉल्यूशन की वजह से सिर में दर्द, आंखों में जलन की समस्या रहती है और इस बदलते हुए मौसम में गला खराब, खांसी और शरीर में हड़कल सी कुछ इन्होंने लिखा है उत्पन्न हो जाती है। इसके बारे में थोड़ा सा हमें गाइड करें कि हम किस तरह से अपने आप को बचा सकते हैं।
देखिए, इसको है ना, अगर हम एक किसी सिंड्रोम में बोलेंगे तो इसको बोलते हैं हम फ्लू लाइक सिंड्रोम, जिसमें आंखों में भी इरिटेशन रहेगा, गला, सर्दी, खांसी और हल्का फुल्का सा बुखार होना, चिड़चिड़ापन आना, सिर में दर्द होना, ये सब एक फ्लू लाइक सिंड्रोम कहते हैं इसको।
जी। जी।
तो ये यूजुअली जैसे अपन बात कर रहे थे कि सीजनल वेरिएशन होता है, जैसे जैसे सर्दी आती है तो ये फ्लू लाइक सिंड्रोम बहुत कॉमन होता है।
हम्म हम्म।
अब इससे बचाव के लिए तो बस यही है कि पोल्यूशन से बचाव का तो समाधान मैंने बताया था कि आप जो है, हम सभी लोगों को उसके लिए काम करना पड़ेगा और धीरे धीरे चीज़ें ठीक होंगी।
जी।
और आप बस जब बाहर जाएं तो आप मास्क लगा के जाएं ताकि आपको किसी से ना हो और आपसे किसी को ना हो, दोनों चीज़ों का निवारण होगा।
जी बिल्कुल।
और अगर ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है तो इसका शुरू में दो से तीन दिन आपको सिम्टोमेटिक इलाज कर सकते हैं। जैसे कि अगर सिर दर्द है, बुखार है, तो आप एक पैरासीटामोल की गोली ले सकते हैं।
हम्म।
और गले के लिए तो गर्म पानी में नमक डाल के आप गरारे कर सकते हैं और एक विटामिन सी की गोली ले सकते हैं।
सर आपने अभी गर्म पानी की बात की तो इन्होंने एक सवाल और भी पूछा है कि अक्सर कहते हैं कि गर्म पानी पीना चाहिए और गर्म पानी लगातार पीने से खांसी और गला खराब ठीक हो सकता है, लेकिन कई बार ज़्यादा गर्म पानी पीने से भी दिक्कत बनने लगती है।
जी बिल्कुल। इसमें
और एक चीज़ और भी कि बहुत सारे कफ सिरप हैं, तो किस तरह का कफ सिरप लेना चाहिए?
देखिए, ये वाली बात तो मैं बिना देखे रिकमेंड करना बड़ा मुश्किल है।
नहीं बता जी। हम्म हम्म।
दूसरा, गर्म पानी में ये है कि बहुत ज़्यादा गर्म पानी हम लोग रिकमेंड नहीं करते, हम लोग कहते हैं कोसा पानी, जिसको ल्यूक वार्म कहते हैं, जो हम आराम से पी सकते हैं।
जी जी बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
जैसे हम लोग चाय पीते हैं या कॉफ़ी पीते हैं, जिस टेम्परेचर का वो होता है, यूजुअली हम लोग रिकमेंड करते हैं कि 60 डिग्री से कम का चाय कॉफ़ी का भी टेम्परेचर 60 डिग्री से कम का होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म, जी।
तो कोसा पानी का मतलब होता है कि आपका जो टेम्परेचर है वो इतना हो कि आप इजीली उसको गल्प कर सकें या पी सकें।
पी सकें। जी जी जी। तो उससे कोई प्रॉब्लम होने के चांसेस नहीं, कम हो जाते हैं।
कम होते हैं।
इंद्र कुमार इंद्र सिंह लिख रहे हैं, कह रहे हैं मुझे एसिडिटी है और माफ़ कीजिएगा इंद्र जी, आपका जो सवाल है वो इस प्रोग्राम से रिलेटेड नहीं है। और इसके अलावा मैसेजेस आ रहे हैं, लेकिन सर एक छोटा सा ब्रेक हमारा इंतज़ार कर रहा है, तो मुझे लग रहा है एक वो ले लेना चाहिए।
इंद्र जी के सवाल का जवाब दे दें। मैं सोच रहा हूँ कि एसिडिटी की जो बात कर रहे हैं, ये हो सकता है, मतलब इस मौसम में भी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है किसी किसी को, और दूसरा पॉल्यूशन रिलेटेड भी जो स्ट्रेस बढ़ता है उसकी वजह से भी एसिडिटी हो जाती है।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी। ओके। जी।
तो हो सकता है इंद्र जी को इसी वजह से हो रही होगी।
ओके।
तो मैं क्या कि चलिए,
बिल्कुल बिल्कुल। तो सर क्या, बिल्कुल सर, तो फिर उसमें क्या करना चाहिए?
जो मैंने देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट एसिडिटी का जो इलाज होता है वो है आपके खान पान का परहेज।
हम्म, जी।
आप शॉर्ट फ्रीक्वेंट मील्स, आप जब भी खाएं फाइबर डाइट ज़रूर लें, और इस मौसम में खास ध्यान रखें कि आप बहुत ज़्यादा गरिष्ठ भोजन ना करें, ये आपको ध्यान रखना है।
हम्म हम्म। जी। ना करें। जी, क्योंकि विंटर में ज़्यादातर हमें बैठने का काम होता है, हम रज़ाई में से या कंबल से बाहर नहीं निकलते, और वो जो गरिष्ठ भोजन है मुझे लगता है वो बॉडी में ही जाके जमता है और उसकी वजह से एसिडिटी बढ़ जाती है।
जी बिल्कुल। और इस मौसम में जैसे मैं आप आप शुरू में कह रहे थे कि सुबह और शाम को थोड़ा सा ठंड होती है तो आलस भी बढ़ जाता है, हम एक्सरसाइजेज भी कम करते हैं, तो ये भी एक कारण हो जाता है एसिडिटी बढ़ने का।
जी जी। बिल बिल्कुल। जी जी जी। जी, तो आइए हम सर से और भी बातें करेंगे और भी सवाल पूछेंगे। तो जो लोग हमारे साथ अभी अभी जुड़े हैं, हमारे लिसनर्स से सुनना चाहते हैं, उन्हें मैं एक बार फिर से बता दूं, आज का हमारा विषय है मौसमी बीमारियां। यदि इनसे रिलेटेड कोई भी आपका सवाल है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं नौ आठ छः आठ एक शून्य सात शून्य सात शून्य पर।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
जी हाँ, जो बदलता हुआ मौसम है ये भी कुछ कुछ बदमाशी ही कर जाता है और इसीलिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती छोटी मोटी हैं, लेकिन कई बार लंबी खिंच जाती हैं, हमारे साथ हमारे सामने लेकर आ जाता है। और उसी से जुड़ा आज का हमारा Radio Doctor है प्रोग्राम खास। तो अगला सवाल जो हम तक पहुंचाया है वो है अनूप कुमार रांची से लिख रहे हैं। सर पूछ रहे हैं कि डिहाइड्रेशंस जो हो जाती हैं सर्दी के मौसम में, उनके बारे में थोड़ा सा बताइए और उनसे किस तरह से हमें रिलीफ मिल सकता है वो बताइए।
देखिए, डिहाइड्रेशन की दो प्रक्रिया होती है। एक तो जैसे दस्त की वजह से डिहाइड्रेशन हो, जैसे मैंने बताया ना वायरल डायरियाज, क्योंकि वायरल इन्फेक्शंस क्वाइट ये इस मौसम में थोड़े से कॉमन हो जाते हैं, तो वायरल डायरिया की वजह से डिहाइड्रेशन हो सकता है।
जी। हम्म हम्म।
और दूसरा, एक तो सर्दियों में हमारी जो शारीरिक प्रक्रिया वो चेंज हो जाती है, तो हमारी जो प्यास लगने की क्षमता है वो कम हो जाती है। तो जब प्यास कम लगती है और क्योंकि बाकी शरीर की एक्टिविटी तो सेम है, हमारी जो डाइजेशन में जो पानी चाहिए, जो हमारे बाकी शरीर के एंजाइम्स के लिए जो पानी चाहिए वो चाहिए, तो उसकी वजह से भी शरीर में पानी की कमी हो जाती है।
हाँ जी। हम्म हम्म।
तो एक तरीका तो ये है कि जो आप जब भी सर्दियों में भी हों तो भी थोड़ा थोड़ा करके आपकी प्यास ना भी लगे तो भी आपको पानी पीते रहना चाहिए।
जी।
दूसरा, वायरल डायरिया बचाने के लिए एक तो खान पान आपका प्रॉपर हो, अगर आपको दस्त हो जाए तो ओआरएस और फ्लूइड मैनेजमेंट ये प्रॉपर होना चाहिए आपका।
ओके।
जैसे ओआरएस का पानी आप पीते रहिए, नारियल पानी, नींबू पानी या कोई भी तरल पदार्थ जैसे कि छाछ है या दही है, इन सब का भी सेवन आप कर सकते हैं।
हम्म हम्म। जी।
सर्दियों में यूजुअली कई लोगों की भ्रांति होती है कि दही या छाछ नहीं लेना चाहिए, तो खट्टा या फ्रिज का दही या छाछ ना लें, लेकिन आप अगर फ्रेश दही या छाछ ले रहे हैं तो उसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
हम्म हम्म। दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और थोड़ा सा शरीर को गर्म रखने के लिए सर क्या खान पान रहना चाहिए?
देखिए, ये <laughs> ये एक कॉमन मिसकंसेप्शन है कि शरीर को गर्म रखने के लिए, लेकिन यूजुअली जो सर्दी के खाने होते हैं, मतलब इसको हम लोग बोलते हैं कि थोड़ा सा एनर्जी फूड्स लेने के लिए, तो वो आप ले सकते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल। जी। तो मुझे लगता है हमारे जो लिसनर थे उनको ही इसका अपना सवाल का जवाब मिल गया होगा। एक और लिसनर है, लिखने वाले हैं सुनील कुशवाहा, दिलखुश कुशवाहा बीघापुर उन्नाव से, पूछ रहे हैं मौसम चेंज होते ही सर्दी जुकाम हो जाता है, लेकिन साथ साथ इन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है, इससे कैसे बचें और इसका इलाज क्या हो सकता है?
देखिए, जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ इनका सवाल, हो सकता है इनको वायरल ब्रोंकाइटिस हो, जो फ्लू के बाद अमूमन हो जाती है।
जी।
मतलब आ, सर्दी खांसी के बाद जो अगला जो स्टेप होता है वायरल ब्रोंकाइटिस का होता है।
हम्म हम्म।
तो अमूमन ये उन्हीं लोगों को होता है जिनको पहले से अस्थमा हो या सांस की बीमारी हो या स्मोकर हो।
जी।
अगर इस तरह की कोई चीज़ है और वो एक्सटेंड कर रही है तो फिर आपको अपने डॉक्टर से मिलके या तो कुछ नेबुलाइज़र वाली दवाइयाँ या कुछ ऐसी दवाइयाँ जो कि छाती को खोलें और छाती में से बलगम निकालें, वो वाली दवाइयाँ लिखवानी पड़ेंगी।
जी, तो सुनील जी, आपको आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया होगा, लेकिन फ़िलहाल मुझे एक सोल्यूशन नज़र आ रहा है एक छोटे से ब्रेक का, क्योंकि वो बहुत देर से इंतज़ार कर रहा है। तो सर आप कहें तो मैं ये ले लूँ?
जी बिल्कुल।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
एक बार फिर से Radio Doctor में आप सभी का स्वागत। वक्त बहुत थोड़ा बचा है। जो लोग, जो लिसनर्स अभी हमारे साथ जुड़े हैं उन्हें एक बार हम फिर से बता दें, आज का हमारा विषय है seasonal ailments types and precautions. यदि आप भी इनसे जुड़ा कोई भी सवाल हमसे पूछना चाहते हैं, हमारे आज के एक्सपर्ट डॉक्टर अजय कुमार गुप्ता से पूछना चाहते हैं, तो आप हमें स्टूडियो में डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर है zero double one two three four two one zero eight zero और zero double one two three four two one zero eight four. और इसके साथ ही यदि आप व्हाट्सएप के ज़रिए अपना मैसेज हम तक भेजना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine eight six eight one zero seven zero seven zero. तो डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने इतनी सारी बातें बताई और इतनी सारी जो छोटी मोटी बीमारियां आपने बताई, कोल्ड, कफ, फ्लू, फ्लू भी कई तरह का हो जाता है, इन्फ्लुएंजा हो जाता है, वायरल फीवर हो सकता है या डेंगू, मलेरिया ये भी हो सकते हैं और चिकनगुनिया भी हो सकता है। तो क्या जो रेनी सीज़न के अंदर, रेनी सीज़न के टाइम पर हम कहते हैं कि ये सारी बीमारियां आती हैं, तो क्या ये विंटर सीज़न में भी पॉसिबल है?
देखिए, यूजुअली मलेरिया, डेंगू ये मच्छर से फैलता है।
जी।
मलेरिया है, डेंगू है, चिकनगुनिया है, और मच्छर का जो प्रजनन है वो यूजुअली हम मानते हैं कि आठ से लेके तीस डिग्री टेम्परेचर के बीच में सबसे अच्छा होता है।
हम्म हम्म। ओके।
तो जब टेम्परेचर बाहर का आठ से कम होगा तो मच्छर की जो प्रजनन क्षमता है वो कम हो जाती है और मच्छर जो नए पनपते हैं वो नहीं आते हैं।
जी। नहीं आते हैं।
तो जब मच्छर नहीं होगा तो वेक्टर नहीं होगा तो वायरस ट्रांसमिट नहीं हो सकता है, क्योंकि डेंगू में और फ्लू में ये फ़र्क होता है कि डेंगू में हमें मच्छर की रिक्वायरमेंट होती है एक आदमी से दूसरे आदमी में वायरस पहुंचाने के लिए, फ्लू में डायरेक्ट पहुंचता है जो नेजल ड्रॉपलेट्स हैं।
जी जी जी। ओके।
तो इसलिए फ्लू डायरेक्ट आदमी से आदमी में फैल सकता है कॉन्टैक्ट से, लेकिन डेंगू ह्यूमन कॉन्टैक्ट से नहीं फैलता या फिर मलेरिया ह्यूमन कॉन्टैक्ट से नहीं फैलता।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
दोनों के ह्यूमंस के बीच में एक मच्छर वेक्टर होना बहुत ज़रूरी है।
जी जी।
तो इसलिए इसको भी Seasonal ailments में इसलिए क्लासीफाई किया है क्योंकि आजकल जैसे रेनी सीजन से अगर हम देखें तो बाहर पानी भरना, उसमें मच्छरों का प्रजनन होना, फिर वो मच्छर सपोज एक आदमी को काटे, वहां से डेंगू का वायरस लेके दूसरे आदमी को काटे, इस तरह से फिर वो डेंगू फैलता है।
हम्म हम्म। जी। जी। तो और इसी के साथ ही जैसे हम ये कहते हैं कि जो इतने सारे जो फ्लू हैं, तो क्या कोई पर्टिकुलर टेस्ट है जिसके थ्रू ये हमें पता चलता है कि ये कौन सा है? और कोई भी जो पेशेंट है यदि वो पाँच छः दिन के बाद उसे लगता है कि मैं बजाय डॉक्टर के सीधा दिखाने के पहले कोई टेस्ट कराना वो चाहें, तो क्या ऐसा कुछ पॉसिबल है?
देखिए, डायरेक्ट टेस्ट कराने का कोई खास औचित्य होता नहीं है। हम पाँच से सात दिन में बस ये टेस्ट करा के देखना चाहते हैं कि भाई वो फ्लू का कारण क्या है, ताकि हम उसका अगर कोई टारगेटेड इलाज है तो वो कर सकें।
ओके। जी। हम्म हम्म।
तो एक फ्लू पैनल करके टेस्ट होता है जिसमें हम H one N one, influenza A, influenza B, even Covid, ये सब उस फ्लू पैनल में हम देख सकते हैं।
ओके। जी।
लेकिन हम यूजुअली ऐसे रिकमेंड नहीं करेंगे कि आप पहले से करा के चले जाइए, लेकिन बेटर है कि आप पहले अपने डॉक्टर से मिलें, वो आपको एसेस करेंगे आपके टेस्ट की क्या रिक्वायरमेंट है। कई बार हमें और भी टेस्टों की रिक्वायरमेंट होती है या कुछ दूसरे टेस्टों की रिक्वायरमेंट होती है, तो बेटर है कि एक बार डॉक्टर से पूछ के ये सब टेस्ट कराएं।
जी, और सर कोई वैक्सीनेशन के बारे में भी कुछ बताना चाहेंगे? कौन कौन से वैक्सीनेशन वैक्सीन्स हैं जो इन बीमारियों से भी बचा जा सकता है?
जी बिल्कुल, आप अगर देखें तो फ्लू शॉट्स होते हैं, टेट्रावेलेंट फ्लू शॉट्स कहते हैं इनको हम लोग।
जी।
ये हम हर एक को रिकमेंड करते हैं, खासकर जैसे जिन जिन मरीज़ों को शुगर है, जिन मरीज़ों को बहुत लंबे टाइम से बीपी है, जैसे स्ट्रोक आपने बताया था, एक पेशेंट ने जो सवाल पूछा था, स्ट्रोक वाले पेशेंट्स हैं, किडनी की बीमारी वाले पेशेंट हैं, ट्रांसप्लांट्स वाले पेशेंट्स हैं, लिवर फेलियर वाले पेशेंट्स हैं, या जिन पेशेंट्स को स्टेरॉइड चल रहे हैं जो कि इम्यूनोथेरेपी पे चल रहे हैं, इन सब पेशेंट्स को हम लोग रिकमेंड करते हैं कि आप साल में अपना एक फ्लू शॉट ज़रूर लें।
ओके। जी, ब्रेन स्ट्रोक का पूछ, जी जी। हम्म हम्म। ओके।
और कुछ और भी वैक्सीनेशंस होते हैं, जैसे न्यूमोकोकल वैक्सीन होता है, ये भी आपको लेना चाहिए।
हम्म हम्म। ओके।
लेकिन न्यूमोकोकल वैक्सीन ना भी लें तो भी हर आदमी को फ्लू शॉट तो हर साल अपना लेना ही चाहिए।
तो सर ये कितने साल तक लगातार लेने चाहिए, या कितने मतलब अ, कोई लिमिट है इनकी, या हर साल ले कब तक लेना चाहिए बेसिकली मैं ये पूछना चाह रही हूँ।
जी, यूजुअली क्या होता है कि इसमें हम लोग हर साल के लिए रिकमेंड करते हैं।
जी।
डब्ल्यू एच ओ हर साल का एक स्ट्रेन बनाता है और उसी के हिसाब से ये वैक्सीन हर साल नया बनता है।
ओके। ओके।
तो जैसे इस साल जो हम वैक्सीन यूज़ कर रहे हैं उसमें डब्ल्यू एच ओ के रेखांकित लिखा होता है कि तेईस चौबीस के लिए है ये वैक्सीन।
अच्छा, ओके, समझ गए।
तो जी
2023-24 के लिए ये वैक्सीन है।
हाँ, और हम अपने मरीजों को बोलते हैं ज़्यादा इसमें आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है।
ओके।
जैसे इंडिया में दो बार नवरात्रे आते हैं तो आप उन दोनों को ईयर मार्क कर लीजिए, बस व्रत शुरू होने के एक दिन पहले लगवा लीजिए, चाहे आप मार्च वाले नवरात्रों में लगवाएं, चाहे आप अक्टूबर वाले नवरात्रों में लगवाएं, साल में एक बार ये वैक्सीन ज़रूर लगना चाहिए आपके।
हाँ हाँ। जी। ओके। हाँ हाँ। एक ओके। सर एक सवाल हम तक पहुंचा है, विकासपुरी से लिख रही हैं अनुपमा। उनका कहना है कि मुझे रात के समय कॉन्टिन्यूस स्नीजिंग होती है, तो मुझे क्या करना चाहिए?
देखिए, जहाँ तक मुझे सुनने से लग रहा है या पढ़ने से लग रहा है, ये हो सकता है एक पोस्ट नेज़ल ड्रिप जिसको हम कहते हैं वो हो सकता है।
ओके।
तो इसके लिए आप अपना एक ई एन टी चेकअप कराइए। अगर पोस्ट नेज़ल ड्रिप है तो इसके लिए एक स्पेसिफिक स्प्रे आता है, वो आप यूज़ करेंगे तो उसके बाद इस बीमारी का भी निवारण हो जाएगा इनका।
जी, तो मुझे लगता है अनुपमा आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। और शिवानी लिख रही है राजौरी गार्डन से, पूछ रही है मेरी बहन 12 साल की है जिसे महीने भर पहले खांसी जुकाम हुआ था, लेकिन अभी तक उनकी बलगम की खांसी और खड़खड़ाती हुई जो खांसी है वो ठीक नहीं गई है, तो उसके लिए क्या करें? सर चूंकि समय बहुत थोड़ा सा बचा है तो चलते चलते फटाफट से आप बता दीजिए इसका जवाब।
ये जहाँ तक है ब्रोंकाइटिस जैसा हो सकता है इनको, तो अगर आप अपने डॉक्टर से नहीं मिलें तो मिलना चाहिए। जहाँ तक मुझे लगता है एक नेबुलाइज़र या ज़रूरत होगी तो बलगम की जांच और खून की जांच के बाद अगर उसमें इन्फेक्शन है तो फिर एंटीबायोटिक भी हो सकता है ज़रूरत पड़े, क्योंकि एक महीने से लंबी खांसी है तो हमें एक बार बलगम की और खून की जांच करा के भी देखनी पड़ेगी।
जी। जी।
और हो सकता है नेबुलाइजेशन भी लिखें, लेकिन देखने के बाद।
ओके, तो सर अब चूँकि समय बहुत थोड़ा सा बचा है और मैं चाहूँगी कि जो हमारे इस पूरे प्रोग्राम में आपने आज बताया तो क्या क्या सावधानी हम बरतें कि हमें इस तरह की किसी बीमारी से परेशान ना होना पड़े।
देखिए, जैसे अपन बात कर रहे थे Seasonal ailments में सबसे ज़्यादा जो कॉमन है वो है flu, common cold, throat infection या गले में दर्द होना, वायरल कंजक्टिवाइटिस या आंखें दुखनी आना, ठीक है, या डायरिया, ये सबसे ज़्यादा कॉमन है।
जी। जी।
अब इसके बचाव के लिए एक तो हमारा खान पान शुद्ध रहना चाहिए, जैसे मैंने बताया कि आपके खाने में विटामिन्स, प्रोटीन्स और फाइबर्स की मात्रा अच्छी होनी चाहिए। आपकी एक डाइट फ्रूट की और एक डाइट नट्स की ज़रूर होनी चाहिए। इससे ना इम्यूनिटी डेवलप होती है तो आपको रोग रोधक क्षमता मिलती है।
जी।
दूसरा, जब कभी इस तरह का मौसम चेंज हो तो आप अपने शरीर का बहुत ध्यान रखें, पूरी बाह के कपड़े पहनें और शाम को सर्दी होते समय कुछ स्वेटर या कुछ एक्स्ट्रा चीज़ लें।
तो बस आज डॉक्टर साहब से बस इतना ही, और आप हमारे साथ जुड़े, हमारे प्रोग्राम में आए, इसके लिए सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
अभी आप Akashvani दिल्ली से विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor सुन रहे थे।
धन्यवाद। धन्यवाद।
कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता थी शालिनी मित्तल।